ये एक मॉस स्टिक सौ रुपये की, ऐसी ही आज हम घर में बनाएंगे। हेलो एवरीवन, नमस्ते सभी को। आशा करती हूँ सब अच्छे होंगे। शुभ नवरात्रि। और मेरे पास आज ये कुछ सामान है, इससे मैं बनाऊंगी मॉस स्टिक। ये एक पाइप है और एक ये लकड़ी का टुकड़ा है। तो इन दोनों से मैं एक छोटी एक बड़ी बनाने की कोशिश करती हूँ, देखती हूँ कैसी बनेगी। और ये जो मैं एक लेके आई हूँ, इसके रेट मैंने अभी आपको बताए हैं। तो ये कुछ रस्सियाँ और कुछ कट्टे बोरी जो होते हैं हमारे घर में, वो पड़ी हैं। ये रस्सियाँ जब घर में काम चला था ना तब की पड़ी हैं, ये टुकड़ों में है। तो मैं इसी से कोशिश करूँगी बनाने की। और एक बोरी भी है जिसमें गेहूँ वगैरह आते हैं या कई बार आलू भी आ जाते हैं ऐसी बोरियों में। तो ये जिन लोगों के यहाँ खल आती है भैंस के लिए, वो भी इसी तरह की बोरी में आती है। तो मैं इस बिल्कुल ये इसी के नाप की है। तो पहले इसको साइड से कट कर लेंगे और उसके बाद इसमें से देखते हैं जितनी मोटी हमें चाहिएगी ये मोस स्टिक, हम उतनी इस पर लपेट लेंगे, बाकी रख देंगे हम। जब मेरे पास दोबारा से कोई पाइप या लकड़ी होगी तो उस समय एक और बनाऊंगी, क्योंकि मुझे चाहिए थी। कई पेड़ मेरे ऐसे हैं जिन्हें मोस स्टिक की ज़रूरत है, लेकिन महंगी इतनी है तो मैं केवल अभी तो एक ही लेके आई हूँ, भविष्य में देखूँगी लाऊंगी या नहीं। तो अभी मैं इसके नाप की मैंने एक कट कर लिया और इस पर पहले मैं थोड़ा सा इसको फोल्ड करके देखूंगी कि मुझे कितनी काटनी है, क्योंकि लगभग इतनी ही मोटाई की मुझे चाहिए। तो ये आधी बोरी में ही मतलब होगी है, लेकिन मैं जोड़ से थोड़ा आगे से काटूंगी इसको, तो उससे ये अच्छे से मतलब जो जोड़ है इसका, इसकी वजह से रुकी रहेगी, थोड़ी कस के बांधूंगी। तो मैं इसे बिछा के इस तरह और इस पर लपेटना शुरू करूंगी। और ये आप बेल वगैरह चढ़ा तो केवल डंडियों के सहारे भी चढ़ सकते हो, लेकिन उसमें होता क्या है कि जब मोस स्टिक पे चढ़ती है ना बेलें, तो उनसे ना मोस स्टिक से उनमें पानी दे देते हैं तो नमी बनी रहती है, तो उससे ग्रोथ अच्छी हो जाती है। इसलिए मोस स्टिक लगाते हैं ज़्यादा और सुंदर भी लगती हैं। तो मैंने यहाँ शुरू में ये एक तार से बांध दी है थोड़ी सी, ताकि खिसके ना नीचे से ऊपर को, तो ऊपर से मतलब नीचे को ना खिसके जब हम इसे पौधे में लगाएंगे। और ये तार इससे प्लास से, से कस दिया है, प्लास तो नहीं कटर है ये, उसी से कसा है मैंने। और अब इसको मैं टाइटली अच्छे से ऐसे इस पर लपेट लूँगी और सबसे शुरू में मैं इसको ऊपर से टाइट बांध दूंगी ताकि पाइप में से नीचे ना आए खिसक के। वैसे तो मैंने शुरू में तार भी बांध दिया है, लेकिन फिर भी इसके सिरे को मैं अच्छे से पकड़ के, ये बारीक वाली जो सुतली है ना मेरे पास, तो ये, और इसमें से मैं कुछ भी सामान खरीद के नहीं लाई हूँ, सब मेरे पास पहले से रखा है।
ये बारीक वाली सुतली से मैं इसको बहुत अच्छे से टाइट बांधूँगी और ऐसे ही टाइट पकड़ते हुए हम इसको लपेटते चले जाएंगे। और जब पौधे की जड़ निकलना शुरू होती है ना तो वो बिल्कुल बारीक सी होती हैं, तो जब मॉस स्टिक के सहारे चलती हैं वो तो इसमें अपनी जगह बना लेती हैं, वो इसमें अंदर चली जाती हैं। और आप जब भी पौधे में पानी दें तो मॉस स्टिक को गिल्ला ज़रूर कर दें, तो उससे ना पौधे की जो ऊपर भी जड़ होंगी उनको भी नमी मिलती रहेगी और वो ग्रोथ ज़्यादा अच्छी करता है फिर। तो मैंने सोचा कि चलो आज खुद ही बना लेते हैं, बना के देखते हैं कितनी कारगर होती है लगाने के बाद पौधे में, कि भाई कितना अच्छा चलेगी, पौधे अच्छे चलते हैं या सूख जाते हैं। सूखने के तो नहीं चाहिए लेकिन फिर भी ट्राई करते हैं। तो आज मैंने सोचा चलो आज बिना पैसों का काम करते हैं, क्योंकि पैसों से तो कुछ भी ख़रीद ही सकता है इंसान, जुगाड़ भी तो कुछ चीज़ है और भारत में तो जुगाड़ सबसे ज़्यादा है। तो मेरी ये एक मॉस स्टिक लगभग बनकर तैयार ही हो गई है। मैंने डबल लेयर में इसको लपेट दिया ताकि खुलने का कोई चांस ना हो, और अच्छे से यहाँ पे इसको भी मैंने नोट लगा दिया है। तो एक तो मेरी ये बनकर तैयार हो गई है बड़े वाली, इसको तो मैं बड़े गमले में लगाऊंगी, और एक और मैं ये छोटी बना रही हूँ क्योंकि मेरा अभी एक गमला टूट गया है, तो उस टूटे हुए गमले से मैं क्या बनाऊंगी वो भी आप video में आगे देखेंगे। अभी पायल खड़ी थी यहीं, तो मैं उससे दो कील मंगवा रही हूँ नीचे से, क्योंकि ये रस्सी इस पर रुकेगी नहीं इस तरह। तो लकड़ी है तो इसमें मैं ना रस्सी रख के और इसके ऊपर कील ठोक दूंगी अच्छे से इस तरह, तो ये रस्सी ना फिर खुल खुल के नहीं जाएगी बार बार। एक बार फोल्ड करके एक कील और लगा दूंगी तो ये बिल्कुल अच्छे से सिक्योर हो जाएगी यहाँ पे। और बस फिर इसको इसके ऊपर लपेट देना है, हमारी मॉस स्टिक बनकर तैयार हो जाएगी। और देखो बाज़ार में सब कुछ मिलता है, कुछ भी ऐसी चीज़ नहीं जो आप ख़रीद नहीं सकते, लेकिन वही वाली बात है ना, अगर कम पैसों में काम चल रहा है तो उसमें चलाना चाहिए इंसान को। तो बस ये मेरा जुगाड़ है, सस्ता टिकाऊ। तो ये मैंने इस पर नीचे पूरे अच्छे से लपेट दिया, उसके ऊपर एक लेयर रफली सी लपेटी है ताकि पौधे की पकड़ अच्छी हो जाए इस पर। और ये अभी तो मेरे दो तीन टुकड़े बच गए हैं, और ये टुकड़ों टुकड़ों में हो रही थी रस्सी, लेकिन मैंने सारी रख ली थी, फेंकी नहीं थी। और इन्हें रखे हुए लगभग मेरे पास डेढ़ साल से ज़्यादा हो गया है, डेढ़ साल हो गया मकान में काम चला था तब से रखी है। और इसे अभी मैं यहाँ पे पतले वाली रस्सी से अच्छे से बांध दूँगी ताकि ये खुले ना। नीचे कील नहीं लगाई है मैंने। तो मेरी ये दो स्टिक बन के तैयार हो गई है देखो। और ये बाज़ार वाली जो है बस इसमें नेट लगा है ऊपर, वरना तो इसके अंदर भी घास ही भरी हुई है नेट के ऊपर, ताकि वो घास निकले ना। और बहुत ही लो क्वालिटी का पाइप लगा हुआ है इसमें।
तो अभी मैं आपको एक लगा के दिखाती हूँ। मेरा एक मनी प्लांट का पेड़ है, वो मैंने डंडी के सहारे ऊपर कर रख रखी थी ये मनी प्लांट, और ये काफ़ी काफ़ी थी, इसकी तीन ब्रांच हैं जो बहुत लंबी लंबी हो रही हैं। अब बहुत अच्छा चल भी रहा है। तो अब मैं इसको मॉस स्टिक के सहारे ही इसको चारों तरफ लपेट दूंगी इसको, और फिर देखते हैं। और इसके ऊपर से कटिंग भी करूँगी ताकि नीचे से ग्रोथ अच्छी हो जाए इसकी। एक की तो मैंने उस दिन कर दी थी पहले छोटे वाले की तो, और एक मैंने बालकनी में हैंग कर रखा है, हैंग नहीं वो नीचे ही लगा रखा है गमले में, ऊपर तक जा रहा है। तो देखो ये अच्छे से मैंने इस पर कर दिया और मॉस स्टिक पे पायल ने पानी भी डाल दिया, गिल्ली कर दिया, तो इसको अच्छे से पानी मिल जाएगा। तो देखते हैं कितनी सक्सेस होता है हमारा ये। और देखो कितनी प्यारी लग रही है ना बन के, देखो बिल्कुल कारगर, ये बहुत ही प्यारी बन के तैयार हुई है। और जो अब मेरा टूटा हुआ गमला है इसका देखो आज क्या जुगाड़ करते हैं। ये एक साइड से इतना टूट गया कि इसमें कोई बड़ा पौधा तो सरवाइव करेगा नहीं, बहुत छोटा सा पौधा लगाना पड़ेगा, वही इसमें चल सकता है। तो इसमें मैंने ये छोटी वाली स्टिक जो बनाई है ना मॉस स्टिक, तो यही मैं लगा दूंगी एक किनारे में। और जो अभी मनी प्लांट पेड़ रखा है ना उसकी मैंने दो डंडियों की कटिंग कर ली है बिल्कुल शुरू से ये। तो इनमें से मैं इनके पत्ते कट कर दूंगी, दो दो तीन तीन पत्तों की कट करी है मैंने कटिंग, दो ही कटिंग दो ही कट करी हैं। तो ये मैं इसके किनारे पे लगा दूंगी, क्योंकि ये जब बड़ी होंगी तो थोड़ी इस पर मतलब इसके चारों तरफ आ जाएंगी, तो ये अच्छा से कवर कर लेंगी इसको। और ये मनी प्लांट बहुत जल्दी चल जाता है। और इसका मैं एक मतलब ऐसा माउंटेन जैसा सा व्यू करने वाली हूँ, देखते हैं कितना सफल होती हूँ, क्योंकि गमले के टुकड़े भी पड़े हैं। और बस ये अभी एकदम मेरे दिमाग में आया कि चलो इससे ऐसा कर लेते हैं, अगर ये मेरा अच्छा बन गया तो फिर मैं एक दो अच्छा सा और बनाऊंगी कुछ। तो अभी जो छोटे छोटे गमलों के टूटे हुए टुकड़े थे इन्हें थोड़ा सा और तोड़ के अब मैं यहाँ पे सीढ़ियाँ तो क्रिएट करूँगी, जैसे पहाड़ पे नीचे से ऊपर रास्ता जा रहा हो। तो ये थोड़ा सा मैंने करने की कोशिश तो की है पहली बार, अब से पहले तो कभी नहीं बनाया इस तरह का, लेकिन अगर ये अच्छा लगेगा और ये प्लांट इसमें चल जाएंगे तो फिर मैं एक दो और बनाऊंगी। दरअसल क्या है, लोकल में मेरे को ना मिनिएचर नहीं मिलते, जो गार्डन में मिनिएचर लगते हैं ना, मिनिएचर कार्टून, अगर वो मिल जाएं तो फिर तो गार्डन सजाने में थोड़ा अच्छा सा लगता है। लेकिन मैं एक शॉप का पता करा है, अगर वहाँ पे एक दिन जाऊँगी, अगर मिल गए तो वहाँ से लेके आऊँगी, तब फिर मैं अपने गार्डन को डेकोरेट करूँगी अच्छे से। लेकिन अभी तो जितना है उतने में ही खुश रहना चाहिए इंसान को, कोशिश तो करनी चाहिए सजाने की।
अब मट्टी गीली है तो ये अच्छे से सेट भी हो गए हैं बहुत अच्छे से। और जो सेट हो रहा है पत्थर में वही लगा रही हूँ, चेक कर करके। इस काम में <laughs> टाइम भी काफ़ी लग गया मेरे को, लेकिन मुझे ये काम करके बहुत खुशी मिलती है। और ये बीच में मैंने एक पत्थर रख दिया है और इसमें मैं छोटे-छोटे से स्पाइडर प्लांट के बेबी आ रहे थे। स्पाइडर प्लांट भी बहुत जल्दी जल्दी न्यू ग्रोथ करता है, तो ये थोड़े थोड़े से ग्रीनरी ऐड करने के लिए मैंने ये पेड़ लगा दिया और ये भी बहुत ही अच्छे से चल जाते हैं। और इसमें अब मैं लगाऊंगी एक बुद्धा जी हैं छोटे से हमारे, अब मैंने इनकी गर्दन तोड़ दी थी तो चिपका रखी है, तो अब मैंने ये यहाँ पे रख दिए हैं। बुद्धा जी को ऐसा ही बिल्कुल शांति वाला माहौल चाहिए होता है। तो अब मैं हल्का हल्का सा मॉस स्टिक पे पानी लगा दूंगी और इसको भी जो गंदगी इस पे लगी थी वो साफ़ कर दूंगी। तो मेरा ये बन के तैयार हो गया है। आपको कैसा लगा बताना ज़रूर। और ये जो मेरा पेड़ गिर के टूट गया था गमला, ये काफ़ी बड़ा पेड़ हो रहा है, तो मैं इसकी पहले तो अच्छी सी कटिंग कर दूंगी। और उसके बाद ये गमला था, इसका पौधा सूख गया था, तो इसमें मैंने इसको ट्रांसफ़र कर दिया। ये पत्थर चिट्टे का पेड़ है। और ये मैंने एक पत्ती लगाई थी स्नेक प्लांट की, ये वाली, और इसमें से दो बेबी प्लांट निकले हैं, देख सकते हैं कितने अच्छे हैं। और जब आप कोई काम करते हैं ना और उसमें सफल हो जाते हैं तो एक अलग ही खुशी का अनुभव होता है। तो ये एक छोटा सा गमला मेरा टूटा हुआ और था, तो इससे भी मैंने ऐसा ही क्रिएट करने की कोशिश की है। इसमें लगाने के लिए मेरे पास कोई भी मतलब, ये तो है नहीं कार्टून, तो बस ये मैंने छोटा सा ऐसा ही इसको माउंटेन का वो दे दिया है, ऊपर एक पेड़ लगा है ऐसे ही, तो ये भी क्रिएट कर दिया है। और अब बहुत सारा काम फैल गया है, इसको क्लीन भी करना है, टाइम हो गया है दूध लेने जाने का, दूध भी लेके आना है। तो बस अब क्लीन करके जाती हूँ दूध लेने के लिए। पहले तो ये सब संगवाऊँगी यहाँ से, क्योंकि ना फिर नहीं तो कल रेनू आके बोलेगी कि दीदी मैं साफ़ करके जाती हूँ, आप रोज़ के रोज़ गंदा कर देते हो ऊपर। <laughs> तो इसलिए थोड़ा सा साफ़ कर दूँगी, किसी को ज़्यादा परेशान नहीं करना चाहिए। तो मैं सारा इसको साफ़ करके रख दूँगी। और देखो मैंने सारा क्लीन करके सारा कूड़ा एक उसमें तसले में भर दिया है टोकरी में, इसको रख दूँगी और पानी डाल के वाइपर भी लगा दूँगी। और टूल्स भी जितने मैं इस्तेमाल करती हूँ सबको धो के साफ़ करके रखती हूँ, क्योंकि ऐसा नहीं है कि भाई गंदे छोड़ दो, नेक्स्ट टाइम भी इनसे काम होता है। अगर video में आपको कुछ भी पसंद आया तो प्लीज़ video को लाइक कर देना, और चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। मिलते हैं फिर नई video के साथ, तब तक सभी को राधे राधे।